स्पीड ब्रिजिंग टॉक्सिक प्लेयर के साथ खेलते हुए सबसे ज़ादा जो मैटर करती है वो है तुमारी स्केल्स और स्केल्स में टॉप वान पे स्पीड ब्रिजिंग आती है अगर तुम्हें आती है तो वेल एंड गुड लेकिन अगर नहीं आती तो वीडियो एंट देखो बता दूँ भई किया कीबूड और माऊस के साथ वर्क करेगी तो अगर तुमारे पास कीबूड और मौस नहीं है तो तो भाई एम सॉरी कीबूर्ड और माऊस लेकर आओ तो बाद में यह देखना लेकिन एक बार नॉलिज के लिए फिर भी देख लो और अगर तु speed bridge, फिर sprint कर लो और फिर चाहे jump करो, कुछ भी करो, नहीं समझाया slow mo में देखो So, first of all, तुम्हें अपनी position edge वाले block से 4 block पीछे रखनी है, उसके बाद तुम्हें अपना crosshair उस block पर लेकर जाना है edge वाले पर, और अब steps ध्यान से सुनो सबसे पहले तुम्हें W दबा के आगे बढ़ना है उसके बाद जब तुम्हें पहुंचने लगे तो तुम्हें अपना वो वाला button दबाना है जिससे तुम block place करते हो, right mouse button और कोई भी button जिससे तुम block place कर सकते हो उसको hold करके रखना दो block लगेंगे ऐसे W को मत छोड़ना और simply jump कर दो तो तुम ऐसे speed bridging करने लगोगे फिर sprint करो, jump करो भाई तुम पे depend अपना camera का angle बस सही रखना अब एक बार इस same process को भाई fast forward में देखो तो देखो, ऐसे क्या करने तुम्हें मैं ऐसे दबाऊंगा दो block लगेंगे, jump करूँगा sprint करूँगा, jump करूँगा भाई, सहाब कैसी O.P, smooth, मक्खन वाली speed bridging होगी जब बस block ना कतम हो जाए ध्यान से, F5 दबाऊ perspective change करो, कुछ भी करो बस mouse का angle सही रखना भाई mouse को नीचे भी लेकर जा सकते तो भाई बहुत ज़ादा cool लगेगा और बस camera angle कहाना तुम्ही hope करता हूँ, वीडियो अच्छी लगी होगी और channel को subscribe करो भाई, अब इसके बाद में और speed bridging techniques लेकर आऊँगा bed war की भी techniques लेकर आऊँगा, भाई, सब कुछ Minecraft का content भरके आएगा विंजो का भी आएगा और भाई, content की कमी नहीं है बस subscribe कर लो, तो goodbye